नीम के कई अनूठे लाब हैं, पर एक बहुत महत्वपून लाब है कि ये कैंसर कोशिकाओं को मारता है, चुकि ये शुक्रानूओं को भी मारता है, इसे कम मात्रा में खाना चाहिए. कैंसर कोशिकाओं से मेरा मतलब है, हम सभी के शरीर में कैंसर कोशिकाओं होती हैं, लेकिन वे संगठित नहीं होती, वे हर जगे मौजूद होती हैं. किसी वज़े से अगर आप अपने शरीर में कुछ खास इस्तितियां पैदा करते हैं, तो वे संगठित हो जाती हैं, तो छोटे मुटे अपराद से संगठित अपराद ये बड़ी समस्या है, है ना? चोटे मुटे अपरादी हर शहर में होते हैं, यहाँ वहाँ वे जेबे काटते हैं, ऐसे काम करते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन अगर पचास ऐसे लोग कोईमबटोर शहर में संगठित हो जाएं, तो अचानक पूरे शहर का माहौल बदल जाएगा, क्योंकि ये पचास अपरादी कोशिकाएं होती हैं, वे हर जगे घूमती रहती हैं, अगर वे अकेले घूमें तो कोई परिशानी नहीं हैं, अगर वे एक जुट हो जाएं, अगर वे एक जगे मिलें और उनका मेल हो जाएं, तो परिशानी होती हैं, तो अगर कानून विवस्था अच्छी है, वे ये देखते हैं, शुरू में एक अपराधी जेबें काट कर खुश होता है रोज जेबें काटते काटते जब दो ऐसे लोग मिलते हैं, तो वे घर लूटने का सपना देखते हैं जब पाँच ऐसे लोग मिलते हैं, तो वे बैंक लूटने का सपना देखते हैं ये ऐसे ही होता है तो अगर कानून विवस्था सचेत और सक्रिय है तो वे यहाँ वहाँ से ऐसे लोगों को पकड़ कर जेल में डालेंगे वे कुछ न कुछ करेंगे ताकि ऐसे लोग बड़ी संख्या में एकठे होकर बड़ी समस्याना बन पाएं तो शरीर के साथ भी ऐसा ही है उनके गिरोह बनाने से पहले अगर आप उन्हें यहाँ वहाँ तोड़ते रहे कुछ लोगों को मारते रहे रोज नीम खाने से बस यही होता है वो शरीर में कैंसर कोशिकाओं की संख्या को एक खास प्रतीशत तक रखता है ताकि वे शरीर के खिलाफ गिरोह न बना सकें इसलिए नीम खाना बहुत जरूरी है नीम से जुड़ी सिर्फ एक चीज है कि अगर आप इसे जादा खा लें तो यह स्पर्म सेल्स या शुक्राणूओं को भी मारता है मतलब हमें कम आबादी का सौभाग्य मिलेगा अगर दुनिया में सभी काफी नीम खाने लगें यह शुक्राणूओं को मारता है इसलिए इसे कम मात्रा में खाना चाहिए क्योंकि किसी के साथ क्या होना चाहिए यह तै करना हमारा काम नहीं है और गर्वती महिलाओं को गर्भ धारन करने के बाद चार महिनों तक या सुरक्षित होने के लिए गर्भ धारन करने के बाद पाँच महिनों तक नीम नहीं खाना चाहिए क्योंकि यह शुक्राणूओं को मारता है जब गर्भ में बच्चे का विकास हो रहा होता है, तब भी शुक्राणों की भूमिका होती है, एक खास समय तक, चार महीनों का समय बताया गया है, पर मैं पांच महीने कह रहा हूँ, पांच महीनों के बाद खाना ठीक है